हेलो दोस्तो जय हिन स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल सौरब कम्प्यूटर पे आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHTL की जो वेकेंसी आई है उसके बारे में जिहां फ्रेंट्स इस वेकेंसी का ओफिशिल नॉटिफिकेशन 6 December को वा चुका है इसमें बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है exam process को लेके exam process आपका पूरी तरीके से बदल गया है दोस्तो उसके बारे में हम पूरी detail में बात करेंगे आज के वीडियो में सबसे पहले basic detail देख लेते हैं जो की notification में बताया गया है सबसे पहले हम देख लेते हैं important dates के बारे में तो आपके जो online form है वो 6 December से भराने चालू हो चुके हैं जिसकी last date रहने वाली है 4 January 2023 इसके बाद अगर आपका form में कुछ गलत हो जाता है आपको कुछ correction करना है संसोधन करना है तो आप 9 से 10 जनवरी के बीच में कर सकते हैं आपकी जो exam है February March में होगी इसके बाद बात करेंगे salary के बारे में आपकी salary क्या रहती है इसमें तो lower division clerk और junior secretary assistant के लिए इसमें salary रहती है 19,900 से लेके 63,200 रुपए तक फिर data entry operator के लिए अगर apply कर रहे हैं तो आपकी salary रहेगी वह 29,200 से लेके 92,300 रुपए तक रहने वाली है आगे चलते हैं और देखते हैं इसमें कुल कित्ते पदों के लिए vacancy है तो मैं आपको बता दू टोटल 4500 पदों के लिए आपकी vacancy है बहुती अच्छी vacancy है दोस्तो आप सभी को इसमें form apply करना है female के लिए तो बहुती अच्छी vacancy है उनको तो जरूर apply करना है दोस्तो आगे बढ़ेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं किस किस department के लिए vacancy आई हुई है तो आपकी जो vacancy है data entry operator, lower division, clerk, junior secretary assistant, postal assistant इन पदों पर vacancy आई हुई है friends आगे चलते हैं इसमें बताया गया है nationality और citizenship अगर आपको form apply करना है तो आपका भारतिय नागरिक होना जरूरी है या फिर subject of Nepal होना या फिर subject of Bhutan आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं age limit के बारे में इसमें आपकी age मांगी गई है 18-27 साल इसमें आपको age relaxation मिलता है rule के हिसाब से SCST वालों को 5 साल का OBC वालों को 3 साल का ex-serviceman को 3 साल का इसके बाद बात करेंगे हम कि कौन-कौन इसमें form apply कर सकता है इसमें आपका qualification क्या मांगा है तो मैं आपको बता दू कि 12th pass candidate इसमें form apply कर सकते हैं सिर्फ 12th pass मांगा गया है उसके अलावा कुछ भी नहीं अगर आप 12th pass है तो आप इसमें बिंदास form apply कर सकते हैं बहुती धमाकेदार vacancy है फ्रेंट्स आंगे चलेंगे मैं बता दू कि इसमें आपकी जो fees किती लगेगी तो fees के बारे हम बात करें तो general OBC और EWS वालों के लिए इसमें fees लगेगी 100 रुपीस और STST और OBC वालों के लिए कोई भी fees नहीं है फ्रेंट्स बिलकुल free form है तो उनको apply करना ही करना है अब हम बात करेंगे इसके exam के बारे में exam process जो चेंज हुआ है उसके बारे में सबसे पहले आप देख लीजिए पॉइंट 5 के माइनस मार्किंग होगी objective टाइप कोशन रहेगा सब कुस्से में पर चेंज क्या हुआ है आपकी जो एक्जाम होगी ना फ्रेंड्स यह स्टिप कॉलिफाइंग होगी इससे आपकी मेरिट लिस्ट नहीं बनेगी आपकी मेरिट लिस्ट किससे बनेगी टाइयर टू स्केम ऑफ टायर टू इग्जामिनेशन इससे बनने वाली दोस्तों जिसमें आपके तीन सेक्षन है सेशन वन में और सेक्षन टू में तो सेशन आप देखिए मॉडिल वन में आपका मैथिमेथिकल अबिलिटिस से 30 कोशन और इसनिंग एंड जनरल इंटेलिजन से 30 कोशन टोटल साथ कोशन रहेंगे एक कोशन तीन मार्क्स करेगा 180 मार्क्स का पेपर होगा आपका एक घंटे का टाइम रहेगा अब सेक्षन टू में देखिए मॉडिल वन इंग्लिश मेरीट लिस्ट बने गी मतलब तीन सो शाट मैं से जोकर मांक्न के मांक्स आएंगे उसके इस आप्सापकी मेरीट वनवाली है Ben सेक्षन 3 की बात करें तो सेक्षन 3 में आपका कॉलिफाइंग होगा उनली इसमें आपका कंप्यूटर मतलब टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट होगा जिसमें आपका मॉडियूल में कंप्यूटर नॉलेज मेडियूल यह आपका नया आया है यह अब हर बार आपको आए झाल झाल